नीज़े किस्ट पहामनाब इस संग इसका मेरा रोड क्या से प्रस्ताःपित आज के यहां इस प्रलाथ कालिम श्रीमत भाक्त सत्रम्य है भक्तों का हादिक स्वागत आपकार्द श्री श्री श्रादा गेर्धारी जी के उस्ट कामने स्रेकार करें श्रिलप्रावपाजी के कृपा प्राप्त करें बहुत ही महत्वपूर्ण विशे पे चर्चा हो रहा है यह काल समय यह समय भागत महत्वपूर्ण है यह समय जो है हमारे हाथ में है वो है वर्तमान जो भूत काल है जो बीट गया है वो हमारे हाथ में नहीं है जो भविश्य है वो भी हमारे हाथ में नहीं पर वर्तमान में अगर हम भगवान का सिवा करेंगे तो हम इस लोग के अनुसार इस लोग के अनुसार कहा जाता है कि सूरिय उनका आयू नहीं खीचेगा कहते हैं कि सूरिय जब उदय होता है और अस्त होता है तो व्यक्ति के जीवन से एक दिन हर लेता है क्यों हर लेता है तो कहते हैं कि वो व्यक्ति मोह माया में लगा हुआ है ऐसा व्यक्ति जो मोह माया में लगा हुआ है उनको लंबा समय जीना मनिश शरीर में जीना अच्छा नहीं है क्योंकि वो और पाप करेगा और अपराद करेगा और उनका लंबा आयो होगा हे विदूर सूरिय अपनी असिम उश्म तताप्रकाश से सारे जीवों को जीवन देता है सच बात है अगर सूरिय ना होता तो शायद ही यहां पर व्रिक्षों में फल और इतियादी जो है हमें होता और हम सब जो है उतने शक्तिशाली नहीं होते जितना आज हम है सूरिय से विटामिन डी आता है, विटामिन डी से स्फूर्ति आता है, शरीर में टाकत आता है, ये साइन्स भी कहता है, तो सूरिय नहीं हो गए है, तो सब कमजोर हो जाएंगे, वह सारे जिवों का आयू, इसलिए कम करती है, देखिए, बड़ा सपष्ट बता रहे हैं, मैत् चुड़ाया जा सकता है तो यह सूर्य जब भी आता है तो सावदान हो जाना चाहिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा भक्ति करना चाहिए और सूर्य जब अस्त हो जाता है तो और ज़्यादा सावदान होना चाहिए क्योंकि अब माया जो है हमारे पर हावी हो रहा है तमगन बढ़ रहा है तो यहां पर यह स्लोग जो है बहुत मातवपूर्न है जो बोड में लिका है यह जो है बता रहा है कि सूरिय जो है बहुत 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 चतुर है सूरिय देव है, सूरिय नारायन है और एक एक जीव के उपर उनका नजर है एक एक जीव के उपर उनका नजर है और जो जीव भगवान का भक्ती करता है उनको वो बक्स देता है बक्स देता है निकी उनको पकड़ता नहीं है और जो जीव भगवान का भक्ती नहीं करता है उनका समय जो है हर लेता है उनका समय इस शरीर में हर लेता है हम जो भी करते हैं इस संसार में हम जो भी करते हैं उसका जो है खास करके मनिश्य शरीर में पाट्ची शरीर में भी जो भी करते हैं उसका तेरा शाक्षी है अजामिल प्रसंग में आप पड़ोगे यमराज जी यमदूत जो है यमदूत विश्णुदूत का जब बारतालाप होता है पाद विबाद होता है तब यमदूत जो है विश्णुदूत से कहते हैं हमने देखा है कि अजामिल ने क्या क्या किया है हम जो इसे पकड़ने जा रहे हैं इसके पीछे एक नहीं दो नहीं तेरा शाक्षी है कितना तेरा मेरा शाक्षी नहीं तेरा शाक्षी है कितना एक दो तीन चार पांट चेस साथ आट नौ दस ग्यारा बारा तेरा तेरा प्रित्वी, जल, अगनी, वायू, अकाश, दिन, रात, संध्या, सूर्य, चंद्र, और जितने भी दिशाएं, दस दिशाएं हैं, ये सब जो है, इसके साथ साथ देवता और देवता फिर स्वयम, प्रित्वी, जल, अगनी, फिर वायू, अकाश, दिन, रात, संध्या, संध्या नहीं, दस दिशाएं, कितने होगें, आठ, सूर्य, चंद्र, अब कौन रहे गए, सूर्य, चंद्र होगे, दस हो गया, देवता, ठीके, देवता हो गये, ग्यारा, और परमात्मा भी है, वो तेरावा है, और एक मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ, पर तेरा शाक्षी है, हमारे शरीर में जितने भी पृतिवी हैं, पृतिवी से बनावा, वो भी शाक्षी देता है, हमारे शरीर में 70-30 जल है, वो भी शाक्षी देता है, हम क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, और वायू है, वो भी शाक्षी देता है, तो ये सब जो है, शाक्षी बनकर, हम जो भी करते हैं, उसको जो है, भगवान के पास पेश करते हैं, इतना ही नहीं, ये जितने भी, जि का एक ही काम है मनिश शरीर में आने के बाद क्या इंगों ने दिन में रात में भगवान का बजन किया अगर बजन किया तो उनको लंबा आयू देते हैं अगर वो भगवान का बजन नहीं किया है तो उनका आयू हर लेते हैं तो यह है सूर्य का काम सूर्य चंद्र यह भी जो ह शाक्षी है तो इस प्रकार से जो है यह जो भागवत है हमें शिक्षा दे रही है कि हमें सावदान होना चाहिए कृष्ण का भजन करना चाहिए कृष्ण के सेवा में लगना चाहिए और अगामी यह जो कृष्ण जन्माश्मी महामासव आ रहा है तो हम कृष्ण जन्म के इस सुन्दर लिलाओं को हम श्रवन कर रहे हैं और उन कतावों में हम सुनते आएं कि किस प्रकार से नंद के आनंद भयो जैकनया लालकी अब नंद माराज के आंगन में बादर मास के कृष्ण पक्ष के अश्टमी के ठीक रात के बारा बजे प्रकट हुए कृष्ण और उनकी बहन पर जब कृष्ण ने देखा कि किस प्रकार से कि उनके स्वागत में कोई नहीं है तो उनको बहुत गुस्षा आया और वो माह शोदा के पीट के और चले गए और जब माह शोदा के पीट के और चले गए तो उनकी जो बेहन सामने थी उसी वक्त वसुदेव आते हैं मतुरा से और तुरंत मतुरा क्रिश्णों को रखते हैं देवकी क्रिश्णों को रखते हैं और चोटी सी बालिका को लेकर चले जाते हैं अब दोनों क्रिश्णों मिल गए तो फिर दोनों धमाल मचने नहीं दोनों एक हो गए तो एकदम से रोने लगे। जैसे вся रोने लगे तो युखव Didamayya के जीवन में आनंद का कोई सीमा ने रहा जोर से चिलाने लगी बोले युखव does तो सुननन्दा जो थी, नंद महाराज की बेहन, वो सामने ही सोई थी. वो एक्दम खुश ओकर नाचने लगी. नंद के आनंद बल्चुनुगा उ। तो वो चिलाने लगी. फिर नंद महाराज जो थोड़े दूर में सोये थे, वो जाग गए, वो नाचने लगे. नंद के आनंद बायो और सारे ब्रजवासी जो है वो भी जग गए और चिलाने लगे नंद के आनंद बायो जैकन या लाल की हाती गोड़ा पाल की जैकन या लाल की नंद के आनंद बायो जैकन या लाल की भागवत के दसम्सकंद के पांचवे अध्याएक के स्लोक नमबर एक से लेके अटारा तक सुन्दर नंदुत्सव का बनन आता है श्री सुकबाचा नंदस्तु आत्मजः उत्पने जातहलात महामना आहुया विप्राव वेदग्या स्नात सुचे रालां क्रेता नंद माराज इतने खुश हुए इतने खुश हुए इनके जो है कुशियों का कोई सीमा ने रहा उत्तुरंत यह मुना में स्नान किये सुन्दर पितामबर बस्तधारन किये और मतुरा से ब्रामनों को बलाए और अलग अलग प्रकार के जो है सूत यानि की जो गुनगान करते हैं भगवान के रामा ये महा भारत का उचारन करते हैं उन्होंने सूद को बुलाया था विपरों को बुलाया था जो बेदग्य थे उन सब को बुलाया था इस प्रकार से ये जो सुन्दर महत्सों मनाया गया था सुननदा जो है बहुत नाचने लगी नाचने लगी अब सुननदा जो है टुंकि वो नंद माराज की बेहन है तो अब जो है छोटा सा कृष्ण को उठाने एशुदा मया से अलग कर दिया और कृष्ण को अपने कोट में लेकि नाचने लगी अब एशुदा मया कह रही है कि लाला को मझे वापस दे दो एशुदा मया कहते है कि लाला को मझे वापस दे पर सुनन्दा कहते है कि मैं लाला को वापस नहीं करूँगी बोला क्यों नहीं करूँगी कि बोला लाला अब मेरा है लाला अब मेरा है, इतना सुन्दर बालक वो मेरा है, तो बला क्यों, बला नहीं, इसे कौन छोड़ेगा, इतना सुन्दर बालक को कौन छोड़ेगा, क्यों कृष्णा जोड़ेगा, नीले रंग के लग रहे थे, जैसे हम लोग, उनके सुन्दर गुंग्राले बाल, चोटे से भी तेर पर गुंग्राले बाल थे, और वे कान में कुंडल दारंग के लग रहे थे, और नीले रंग के लग रहे थे, तो नील मनी जैसे लग रहे थ इसे जाने ने देखा तो वो जो है सुनन्दा हद करने लगी तब नंद मारा जाने बोले आप दोनों में क्या चल रहा है बोला देखो मेरा बेटा है यह चोटा सा लाला पर अपकी बेहन उसे उठा के बोलतरी कि नहीं दूंगी तो मैं एक शर्त में जो है यह लाला को दुंगी लाला क्या है इसके बदले में मुझे नील मनी चाहिए यह नील मनी के जगे में दूसरा नील मनी चाहिए तब यशदमया डाटती है बुले बुड़ी हो गई हो ब्रज में ऐसे ही डाट फटकार चलता रहता है बृद्ध हो गई है बुड़ी हो गई हो अब भी इतना अलंकार के पीछे आप पागल पगली हो गई हो नील मनी लेकर कौन से आप उत्सों में जाओगे शरीर तो अभ तो बलते हैं देखो नील मनी नहीं मिलेगा तो यह मनी नहीं मिलेगा तब नंद माराज बलता है छुप जाओ रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ और वो अपने दरबार से घर से एक नील मनी लेते हैं अपनी बैंग को जो है नील मनी देते हैं और नंद माराज जो है बड़ा सुंदर वर्नन आते हैं नंदुत सोग का आयोजन करते हैं, यमना में सनान करने के बाद पितामबर वस्तधारन करते हैं, मतुरा से ब्रामन आते हैं, वो सब सुंदर सुंदर स्लोकों का उच्छारन कहते हैं, कहते हैं कि जब मतुरा से ब्रामन आकर जब बहुत दान, बहुत यग्या कर रहे थे, वो जो समय होता है, बच्छे का शरीर, जो है मा के शरीर से जुड़ा हुआ रहता है, एक नली से, उसको नला उचेद कहते हैं, जो मा, सुती का ग्रह में होती है, तो बच्छा का नली से काटने का जो समय होता है, वो बहुत पवितर माना जाता है, और उस समय में जितना दान दो, जितना दक्षिना दो, जितना हम ग्रामनों को, वैश्णों को दान देते हैं, उतना ज्यादा धन जो है, वो बच्छे को मिलता है इसलिए परिक्षित महाराज का जन्म हुआ था तब भागवत में वर्नन आता है पहले सिकंद में किस प्रकार से युदिष्टिर महाराज ब्रामनों को नलाचे का जो समय है उससे पहले बहुत-बहुत दान देता है तो यह हमारा प्रता है तो यहां पर नंद महाराज दान पे दान दे रहे हैं भागवत में वर्नन आता है साथ, एक, दो, तीन नहीं साथ, बड़े-बड़े पहाड, तिल का उतना दान दिया था तिल, तिल दान में दिया था ब्रामनों को एक नहीं, दो नहीं, साथ हम लोग मंबई में ज़्यादा पहाड नहीं देखते हैं पर गरगन चुमगी इमारत को देखते हैं बड़े-बड़े पर इतने बड़े-बड़े पहाड रूप, जो की अकाश को भी छुता है उतना तिल दान में दिये तिल दान में दिये और उसके साथ-साथ एक-एक ब्रामन को गाई दान में दिये और गाई के साथ-साथ उन्होंने हाती भी दान दिये तो इस प्रकार से तिल, गाई, ये सब एकदम से दान में देते जरें जितना कम समय उनको माल में जैसे नलच्छेद हो जाएगा तो फिर बच्चे को उतना लाब नहीं मिलेगा ब्रामन को दान दे रहते हैं बस्तर दे रहते हैं इतिया दि तो कहते हैं कि कृष्ण तो कृष्ण है भगवान साख्षाद आ गए है जगत ईश्वर ईश्वर इद्यवरम भजा कृष्ण निदिम गिरिदारी मुरारी पूरारी परम वो भगवान जो की शिवर जी सारे देवताओं के भी स्वामी है ऐसे भगवान आगे तो शिवर जी पारवती गनेश सब लोग आगे जब जब शिवर जी आगे आगे जा रहे थे तो नंदी और आगे-आगे जा रहा था अब इतने तेज रफ्तार से दान दिया जा रहा था ब्रामनों को तिल गाय हाती तो शिवजी अभी सारे देवता अलग-अलग रूप बना करा रहा थे शिवजी के साथ-साथ नंदी भी आगे जा रहा था पर नंदी जब आगे जा रहा था तो नंद माराज को थोड़ा सा स्वरी शिवजी को थोड़ा टेंशन आ गया अगर ये नंद माराज इतने तेज गती से दान दे रहा है कहीं नंदी को अपना गाय समझ कर दान दे देगा तो मेरा एक ही गाड़ी था वो भी मोटर बाइक चला जाएगा तो मैं कहां से जाओंगा तो नंदी का पूँच किस था अरे आगे मज़ आगे मज़ पिर दोनों दर्शन करके आगे निकले अब इतने हातियों का दान में दान में दिया जा रहा था पारवती गनेश के जी के साथ आ रहा था तो देखा कि नंदी महराज इतने तेज गती से दान दे रहे हातियों का भी तब देखा कि कहीं गनेश को हाती समझ कि किसी ब्रामन को दान दे देगा तो एक ही लोता बेटा है उनका प्यारा सा बेटा वो भी चला जाएगा छोटा बेटा लोता होता है बड़ा बेटा कार्थिक है पर वो भी चला जाएगा तो मेरा क्या होगा ओ गनेश को कच के पकड़ाता कहते हैं कि सारे देवी देवता 33 कोटी देवी देवता उस प्रसंग में आये थे तब जो है ब्रज में अब अगले दिन सारे जितने भी जितने भी ब्रजवासिते नंद के आंगन में आ जाते हैं कहते हैं कि नंद के आंगन में अब जो है अब जो है नंद के आंगन में जो है सब लोग दूद दही लेकर आये थे इतना दूद इतना दूद जो है नंद के आंगन में बहरा था मानों की एक दूसरा समंदर मंतन हो रहा था अच्छा वो जो समंदर मंतन था जिसमें देवता और असूर एक तरफ थे और जो परवत जो था वो क्या था? वो बन गया था रसी पर इस समंदर मंतन में क्या हो गया क्योंकि नंद महराज बुड़े हो गये वो नाच नहीं थे पर वो नाचने का प्रयास कर रहे थे तो ब्रजवासी ने कहा आज उत्सवे आपको नाचना ही पड़ेगा अच्छा तो नंद महराज के पीट में एक कपड़ा बांग दिया एक तरफ सारे बरजवासी खीच रहे और दूसरे तरफ सारे बरसाने वासे खीच रहे थे आप सब को मैंने पिछले कता में बताया था आठ दिन से तैयारी हो रहा था सब लोग गर में दूद दही सब इकटा कर रहे थे और सब दही दूद लेकर आए अब इतना दूद दही एक दूसरे के ओपर फेक रहे थे ये नंद उत्सों में एक दूसरे के ओपर दूद दही फेक रहे थे इतना जो है सम्रित था हमारा भारत दूद, दाही से एक ये एक दूसरे को नहरा रहते हैं और सब लोग चिला रहते हैं नंद क आनंद ब़यो और माकन फैकते थे तैई फैकते थे दूद फैकते थे और इतना दूद की 2-3 लीटर जो है दो तीन मीटर उपर तक आता था अब जो है सब लोग नाच रहे थे और नंद माराज नाच नहीं रहे थे तो इसके जैसे बताया था दोनों तरफ दे बार गरजवासी इदर कीचे तो नंद माराज ऐसे हो गए तो बरसानावासी उस तरफ कीचे तो नंद माराज उदर हो गये और इस प्रकार से समंदर मंतन हो गया और वो जो समंदर मंतन था उसमें तो जहर निकलाता पर यह जो समंदर मंतन है इसमें अमरित ही अमरित है कृष्ण का जन्मभा वो अमरित है नंद महराज के इसमें अमरित इस प्रकार से नंद महराज नाचने लगे तो यह सब सुन्दर उत्सव को मानाया गया था ब्रामन स्थूति कर रहे हैं सुद्गन गुंगान कर रहे हैं यह सब चल रहा था कहते हैं कि श्रीमति रादा रानी जो है इस उत्सव से इतने प्रसन हो कि उनका भी बर्नन इस नंद उत्सोव के 18 स्लोकों में आता है इसका आनन्द जो है हम लोग फिर कभी लेंगे आज के लिए इतना ही है कि कृष्ण के जन्म होने से जो है सारे ब्रजवासी आनन्दित हो गए पर यह जो उत्सोव था बड़ा गुप्त रुप में मनाया गया था पर ब्रजवासी के आनन्द का सीमा नहीं रहा क्योंकि नंद माराज के घर में जो है संतान का पुत्र का सुक प्राप्थ हुआ ब्रजवासियों का एक ही दुप्त वो यह दुप्ता कि हम सब के घर में संतान हैं बस नंद माराज के घर में संतान हैं और वो आज बादरमास के इस कृष्ण पक्ष के रोहनी नक्षतर के अंतरगत ठीक भारा बज़े पूरा हुआ तो कहते हैं कि नंदस्तु आत्मज उत्पने नंद के आत्मज यानि कि आत्म से एक आत्मज का अर्थ होता है पुत्र शरीर से पर एक और अर्थ होता है आत्मज का यानि कि आत्म से भगवान उत्पन हुए जात अलाग महामना नंद पाराज को महामन कहें महामन का अर्थ होता है जिसका हिर्दाए बहुत महान होता है संकुचित नहीं मेरा तेरा, मेरा तेरा नहीं ये मेरा है, ये तेरा है, ऐसा नहीं जो महान है, वो कहता है कि सब कुछ भगवान का है में भी भगवान को ये सब कुछ भगवान का है उसे महामन कहते है महामन और जो महामन होते हैं उनके ही मन में भगवान आते है जैसे प्रभुपाद जी ये महामन है वो जानते हैं सब कुछ भगवान का है भगवान के सिवा में लगाने और जितने भी जीव हैं वो सब भगवान के अंश है उनको भगवान के साथ जोड़ना है उन्होंने कभी इस कौन को या इस कौन के संपत्ति को अपना नहीं कहा है वो कहा कि यह सब इस कौन का है, कृष्ण का है उन्होंने ये नहीं कहा कि ये मेरे शुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुच औरों को खुशियां देता है औरों को खुशियां देने का एक ही तरीका है कि औरों को कृष्ण भक्ति दें जो औरों को कृष्ण भक्ति देता है वो ही औरों को आनंद देता है जो औरों को आनंद देता है वो ही नंद होता है और जो नंद होता है उसी के हिर्दय में भगवान जो है उसी के जिवन में भगवान जो है प्रकट होते हैं तो अगर हमें भी अपने जिवन में कृष्ण को प्रकट करना है अपने हिर्दय में प्रकट करना है अपने दिल में अपने मन में प्रकट करना है तो हमें भी नंद बनना पड़ेगा, हमें भी महामन बनना पड़ेगा अर्तात सब को कृष्ण देना होगा अर्तात हम सब को अच्छा भक्त बनना पड़ेगा और औरों को भी अच्छा भक्त बनाना होगा जैसे प्रवपाजी ने किया Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna Hare Hare!, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare तो इस प्रकार से जन्माष्मी का लो एक हम सब को तैयारी करना होगा परम्पुझे गृबपalnya क्रिश्ने को सामिम माहराज़ हमेशा इस बात को दोराते हैं कहते हैं कि जन्माष्मी की जो तैयारी है वो दो तरह से होता है एक है बहिरंगा और एक है अंतरंगा बहिरंगा यानि कि मंदिर को सजाओ गर को सजाओ लोगों को बुलाओ पैंपलोट बाटो डिजिटल शोशल मीडिया में जो है अड़टाइस करो इस प्रकार से जो है औरों को स्वागत करो बहुत सुन्दर उत्सो मनाओ महात्सो मनाओ यह है बहिरंगा और अंतरंगा कृष्ण कता जो है सुनिये सुनाइए स्मरंद करते रहे खास करके कृष्ण बुक पढ़िये कृष्ण का जन्म का उत्सवग कैसे कृष्ण और जो है असुरों का बद करते हैं यह सब जो है कता सुनते रहे और हिर्दे में कृष्ण को जो है स्तान दीजे जब हम कृष्ण कता सुनते रहेंगे हमारा हिर्दे पवित्र हो जाएगा और हिर्दे पवित्र होगा तो कृष्ण हमारे इर्दे में आगा और तब होगा असली जन्माश्टमी और ये असली जन्माश्टमी जब तक नहीं होगा तब तक जो है हर साल हमें जन्माश्टमी मनाना होगा ये ट्रेनिंग है हर साल बादरमास में हम जन्मास्ट में इसलिए कि एक दिन मेरे मन में भी कृष्ण प्रकट होंगे और जिस दिन हमारे मन में कृष्ण प्रकट हो जाएंगे वो होगा असली जन्मास्ट में मुरा मन प्रिंदा बन कृष्ण को लाना है यही जन्मास्ट में इसी का तो तैयारी है इसलिए तो कृष्ट भान्ना भावित आंदोलन में हम है इसलिए तो हर साल जन्माष्टमी मना रहे हैं तो ये साल का जन्माष्टमी बहुती अद्बूत होगा बहुती विशेश होगा बहुती अलोकिक होगा क्योंकि यह जन्माष्ट में जो है यह जन्माष्ट में जो है यह प्रभुपाजी के 125 दिव्य व्यास या जन्म उत्सव के साथ चुड़ावा इसलिए हम इस कौन के बक्तों के लिए जन्माष्ट में भी विशेश है और प्रभुपाजी व्यास पूजा या प्रभुपाजी क्रिश्न का तास्रवन करें और भेरनग याने की मंदिर को सजाएं, घर को सजाएं इन्ही शब्दों के साथ Vaniikuv प्रभपाद जी, नउमी के शुब कामने श्रीले प्रभपाद खीज श्री किस्ट जमाढश्रिमाप्स्एव कीज जाए जाए श्री रादे जाए श्री रादे जाए श्री रादे जाए श्री रादे श्रादे हरे एक्रस्तुम